हेलो दोस्तों, कैसे हो? I hope आप अच्छे होंगे और मैं भी अच्छा हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि railway में आप जेई कैसे बन सकते हैं, इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है और इसमें एज लिमिट है वो कितनी रहती है, एग्ज़ाम पैटर्न वो कैसा रहता है, syllabus में कौन कौन से टॉपिक आते हैं और सैलरी ट्रेनिंग के टाइम में कितनी मिलती है और ट्रेनिंग के बाद में अप्रोक्सीमेट सैलरी कितनी मिलती है। दोस्तों, मैं खुद railway में जेई के पद पे हूँ और मैं इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में हूँ। तो दोस्तों, मैं आपको बेहतर तरीके से बता पाऊँगा कि आपको syllabus में क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं कि RRB je होता क्या है। दोस्तों, आरआरबी फुल फॉर्म होती है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड। ये रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है, ये जेई और टेक्नीशियन की एग्जाम को कंडक्ट करवाती है। और आरआरसी रेलवे रिक्रूटमेंट सेल ये ग्रुप डी की एग्जाम को कंडक्ट करवाती है। बेसिकली दोस्तों, जो जब जेई की एग्जाम आती है तो इसके साथ में junior engineer IT की भी आती है। इसके अलावा डीएमएस डिप्टी मटेरियल सुपरिटेंडेंट की भी एग्जाम आती है और इसके अलावा आती है सीएमए केमिकल मेटलर्जिकल असिस्टेंट। ये जो भी पोस्ट आती है ये लेवल सिक्स की पोस्ट होती है और ये सारी की सारी जो पोस्ट है ये ग्रेड पे बयालीस सौ की होती है। इसमें जो बेसिक रहता है दोस्तों पैंतीस हज़ार चार सौ का रहता है। तो ये जो सारी की सारी जो पोस्ट है ये सुपरवाइजरी लेवल की होती है, मतलब आपके अंडर में टेक्नीशियन रहते हैं, आपको उनसे काम करवाना है रहता है, आपको खुद कोई काम करना नहीं रहता है और केवल और केवल आपका सिर्फ पेपर वर्क होता है दोस्तों, आपको सिर्फ पेपर वर्क करना रहता है, आपका कोई भी फिजिकल काम नहीं रहता है। आपकी एक वाइट कलर जॉब होती है, लेकिन आपके पास में वो रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो बात कर लेते हैं यहाँ पे qualification की। junior engineer के लिए डिग्री या फिर डिप्लोमा होना चाहिए। दोस्तों, अगर आपने इलेक्ट्रिकल ब्रांच से डिग्री कर रखी है तो आप इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में junior engineer बन सकते हैं। सिविल से डिग्री या फिर डिप्लोमा है तो आप सिविल डिपार्टमेंट में junior engineer बन सकते हैं। वैसे इलेक्ट्रॉनिक्स है, इसके अलावा मैकेनिकल है तो आप मैकेनिकल इंजीनियर बन सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं डीएमएस, डेपो मटेरियल सुपरिटेंडेंट। अगर आप डीएमएस बनना चाहते हैं तो आपके पास में डिग्री या फिर डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं junior engineer IT. IT के लिए दोस्तों आपके पास में या तो पीजीडीसीए का कोर्स या फिर BCA, BCA CS, BTech IT, ये सब कोर्स होना चाहिए। सीएमए, सीएमए की फुल फॉर्म होती है केमिकल मेटलर्जिकल असिस्टेंट, तो उसके लिए आपके पास में बीएससी होनी चाहिए फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री से, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एज लिमिट की। अठारह से तैंतीस साल है जनरल के लिए और तीन साल का कंसेशन है यहाँ पे ओबीसी के लिए, तो ये हो गई अठारह से छत्तीस साल। और फिर एससी एसटी के लिए यहाँ पे पाँच साल का कंसेशन रहता है, तो एज लिमिट होगी टोटल एससी एसटी वालों के लिए अठारह से अड़तीस तक। तो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एग्जाम पैटर्न का कि एग्जाम पैटर्न है वो RRB je का कैसा रहता है, डीएमएस मान लो चाहे फिर सीएमए मान लो। तो यहाँ पे दोस्तों दो टाइप की एग्जाम रहती है, सीबीटी वन और सीबीटी टू, ठीक है, जिसको बोलते हैं प्री और मेंस। उसके बाद में होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और सबसे लास्ट में होता है मेडिकल एग्जामिनेशन। तो ये है दोस्तों एग्ज़ाम पैटर्न यहाँ पे सीबीटी वन का।
सी बी टी वन में टोटल टाइमिंग होता है नब्बे मिनट, मतलब डेढ़ घंटा। तो यहाँ पे दोस्तों टोटल यहाँ पे चार सब्जेक्ट आते हैं। पहला है मैथमेटिक्स, इसमें क्वेश्चन आते हैं तीस और हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है। तो यहाँ पे टोटल हो गई मैथमेटिक्स के तीस मार्क्स। फिर जनरल इंटेलिजेंस जिसको बोलते हैं रीजनिंग, तो यहाँ पे रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं पच्चीस और जो मार्क्स है वो भी पच्चीस है। फिर है जनरल अवेयरनेस, ठीक है, जिसको बोलते हैं जी के। तो इसके बाद में जनरल साइंस, ये है तीस क्वेश्चन इसके आते हैं और तीस मार्क्स का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल सौ क्वेश्चन होते हैं और आपके पास में नब्बे मिनट होती है, ठीक है। और ये दोस्तों सी बी टी वन है, ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होता है, इसके कोई भी मार्क्स है वो ऐड नहीं होते फाइनल मार्क्स बनने में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि सबसे ज़्यादा आपको कौन से सब्जेक्ट पढ़ना है। पहला तो है, देख सकते हैं कि आप यहाँ पे वेटेज है मैथमेटिक्स का, दूसरा यहाँ पे वेटेज है जनरल साइंस का। तो सबसे ज़्यादा आपको पढ़नी है जनरल साइंस। जनरल साइंस के अंदर मेनली फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और बायोलॉजी, ये आपको तीन सब्जेक्ट पढ़ने हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको मेनली फोकस करना है मैथमेटिक्स पे, फिर आपको करना है जनरल इंटेलिजेंस पे, और फिर सबसे लास्ट में आपको फोकस करना है जनरल अवेयरनेस पे, ठीक है। वेटेज के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सी बी टी टू की। तो ये है C B T two. C B T two है दोस्तों, टोटल इसकी टाइमिंग होती है एक सौ बीस मिनट, मतलब आपके पास में होते हैं दो घंटे। और इसमें जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है ये बढ़ जाते हैं, टोटल क्वेश्चन आते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो जनरल अवेयरनेस है इसके क्वेश्चन आते हैं पंद्रह और ये पंद्रह मार्क्स का होता है, ठीक है। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री ये इसके आते हैं पंद्रह क्वेश्चन और ये मार्क्स है इसके पंद्रह, ठीक है। तो जनरल अवेयरनेस और फिजिक्स केमिस्ट्री है ये दोनों इक्वल मार्क्स के हैं, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं basic of computer and application. तो यहाँ पे आपको कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों आप सुपरवाइजरी लेवल की पोस्ट है वो आप ज्वाइन करना जा रहे हैं और आपको है जो कंप्यूटर का नॉलेज वो होना ज़रूरी है, क्योंकि आजकल है जो भी काम हो गया railway के अंदर वो हो गया लगभग ऑनलाइन, और आपको है ऑनलाइन है आपको लेटर भेजना रहता है और इसके अलावा आपको नॉलेज है वो एम एस वर्ड का होना चाहिए, इसके अलावा एक्सेल का है वो नॉलेज होना चाहिए। फिर यहाँ पे basic of environment and pollution control, तो इसके क्वेश्चन आते हैं दस क्वेश्चन, फिर है ये दस मार्क्स का है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सबसे लास्ट में टेक्निकल एबिलिटी, ये सबसे ज़्यादा इसका वेटेज रहता है, ये सौ क्वेश्चन आते हैं और ये सौ मार्क्स का। टेक्निकल एबिलिटी है मतलब कि आप जैसे मान लो आप जेई है, मैकेनिकल जेई के लिए आप है वो पोस्ट है आप अप्लाई कर रहे हैं, तो आपके पास में मैकेनिकल ब्रांच से जो क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे सौ क्वेश्चन। सिविल से अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो सिविल के क्वेश्चन आएंगे सौ। ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए सौ, और इसके अलावा इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट है इसके लिए भी सौ क्वेश्चन आएंगे।
टेक्निकल फील्ड से। तो इस तरीके से टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा वेटेज है यहाँ पे टेक्निकल एबिलिटी का है, मतलब टेक्निकल फील्ड का है, जिस फील्ड से आप बिलोंग करते हैं उस फील्ड का है। तो यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है टेक्निकल फील्ड पे। फिर यहाँ पे देख लीजिए वेटेज, तो जीके का वेटेज है और फिजिक्स और केमिस्ट्री फिर से आ गया, तो फिजिक्स और केमिस्ट्री को आपको ज़्यादा पढ़ना है। जनरल अवेयरनेस हाँ बिल्कुल थोड़ा पढ़ना है आपको सेकेंड सीबीटी में, ठीक है। फिर है कंप्यूटर और एनवायरनमेंट, ये भी आपको थोड़ा पढ़ना है, लेकिन ज़्यादा नहीं पढ़ना, ज़्यादा आपको फोकस करना है टेक्निकल एबिलिटी पे। क्यों? क्योंकि इसका वेटेज ज़्यादा है। तो यहाँ पे डेढ़ सौ क्वेश्चन रहते हैं और टाइमिंग है दोस्तों यहाँ पे 120 मिनट। यहाँ पे दोस्तों नेगेटिव मार्किंग होती है, तो आपको नेगेटिव मार्किंग का भी ध्यान रखना है।
तो अब बात कर लेते हैं उस पॉइंट की जिस पॉइंट का आपको सबसे ज़्यादा इंतजार था, वो है सैलरी। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था जेई, डीएमएस और सीएमए, ये तीनों की तीनों पोस्ट बयालीस सौ ग्रेड पे की होती है। इसमें जो बेसिक पे रहता है वो है पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। तो ये है बेसिक, ये सबके लिए इक्वल है। फिर है डीए, जिसको बोलते हैं महंगाई भत्ता। तो करंटली जो डीए है वो है पंद्रह हज़ार के आसपास मान लो, ठीक है, फोर्टी सिक्स परसेंटेज है, ठीक है। अब दोस्तों जो पैंतीस प्लस पंद्रह मान लो तो कितना हो गया टोटल, पचास हज़ार, ठीक है। तो पचास हज़ार है ये ट्रेनिंग के टाइम में मिलता है। ट्रेनिंग के टाइम में सिर्फ आपको बेसिक पे मिलता है और डीए, ठीक है। ट्रेनिंग के बाद में आपके कई सारे अलाउंस है वो ऐड हो जाते हैं, डिपेंड अपॉन कि आपकी जो जॉब किस लोकेशन पे और किस टाइप की है। तो लम लमसम मान लो कि जो एच आर ए है वो छः से सात हज़ार रुपये मान लो, ठीक है, ये डिपेंड करता है सिटी पे। फिर है यहाँ पे ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है आपको, ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है, तो ये सब मिलके टोटल मान लो कि एक्स्ट्रा आपको दस हज़ार रुपये मिलते हैं, ठीक है। तो पचास प्लस दस साठ हज़ार रुपये। तो ट्रेनिंग के बाद में लमसम दस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा ऐड होने के बाद में साठ हज़ार रुपये आपको पर मंथ ट्रेनिंग के बाद में आपको पेमेंट मिलेगा।
तो ये था railway जेई के बारे में। अगर दोस्तों आपकी फिर भी कोई डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप डीएमएस और सीएमए के बारे में पूछ सकते हैं। मेरे कई सारे दोस्त हैं जो डीएमएस की पोस्ट पे railway में सेवा कर रहे हैं और कुछ दोस्त जो सीएमए की पोस्ट पे सेवा कर रहे हैं। तो आपके कोई भी डाउट हो तो आप मेरे को पूछ सकते हैं। Thank you दोस्तों।